Tax free income short term capital gain. दोस्तों, आपको पता होगा sharemarket के अंदर अगर आपकी Short Term Capital Gain की इनकम आती है तो कितनी इनकम आपकी टैक्स फ्री हो जाती है या टैक्स का क्या कैलकुलेशन होता है, वो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं अर्निंग मनी इज हार्ड, पैसा कमाना बहुत हार्ड है। Saving money is equal hard, और उस पैसे को बचाना भी उतना ही हार्ड है। लेकिन मनी आप सेव कर सकते हैं अगर आपके पास प्रॉपर नॉलेज है, टैक्स प्लानिंग अगर आप कर सकते हैं। तो sharemarket के अंदर अगर आप ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको पता होगा long term capital gain, short term capital gain, एक इंट्राडे, एक फ्यूचर एंड ऑप्शन और एक डिविडेंड। इसी तरह से आपकी इनकम आती है। इनके अलावा इनकम वहां पर आपको sharemarket में नहीं आती है। हम बात कर लेते हैं Short Term Capital Gain। दोस्तों, कोई भी शेयर आपने खरीदा था जिसे डिलीवरी ले ली थी, जिसे कैश के अंदर अगर आप बोलते हैं, वो आपने ले लिया, एक दिन से तो ज़्यादा रखा आपने, लेकिन 12 महीने से पहले उसको बेच दिया, तो उस कमाई पर, उस बेचे हुए शेयर पर जो कमाई होगी वो Short Term Capital Gain कहलाती है। और इसके क्या टैक्स के रूल होने वाले हैं। टैक्स इज पेबल, आपको पता होगा ऑन टैक्सेबल इनकम। कई बार क्या होता है, long short term capital loss हो जाता है आपको, मतलब आपने शेयर को नुकसान में बेच दिया तो किसी भी तरह का आपको टैक्स उस इनकम के ऊपर नहीं देना होता है। तो बाकी जो भी इनकम है वो आपकी टैक्स स्लैब या टैक्स रिजाइम होती है। आपको पता होगा ओल्ड टैक्स रिजाइम या न्यू टैक्स रिजाइम, यहाँ ढाई तक माफ होता है, ढाई से पाँच, पाँच से दस और दस से ऊपर हो जाता है। और न्यू के अंदर तीन से छः, छः से नौ, नौ से बारह, बारह से पंद्रह और मोर देन पंद्रह होता है। तो जो भी डिडक्शन और एग्जेम्पशन आपकी एप्लीकेबल होगी उसके बाद में जो भी इनकम आएगी टैक्स स्लैब के हिसाब से टैक्स देना है। लेकिन अगर आपकी Short Term Capital Gain आती है तो वहाँ पर आपको पंद्रह परसेंट फिक्स रेट का टैक्स देना है, मतलब आपको स्लैब के हिसाब से टैक्स नहीं देना होता है। ओल्ड टैक्स रिजाइम में अगर आप जाते हैं, आपको पता होगा न्यू और ओल्ड दो टैक्स रिजाइम हैं। और अगर आपकी आई टी आर वन या आई टी आर टू की इनकम है तो आपको पता होगा ओल्ड टैक्स रिजाइम में जाने के लिए सिंपली आई टी आर में आपको यस करना पड़ेगा, कोई भी अलग से फॉर्म टेन आई ई ए नहीं भरना पड़ता है। इन ओल्ड टैक्स रिजाइम सारी की सारी डिडक्शन एग्जेम्पशन लेने के बाद में अगर आपकी इनकम पाँच लाख तक आ जाती है तो बहुत सारे लोग तो कहते हैं सर हमारी इनकम पाँच लाख तक है तो हमारा तो पाँच लाख रुपए तक का टैक्स माफ़ हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। अगर आपकी इनकम पाँच लाख तक है तो सेक्शन सत्तासी ए बोलता है आपको बारह हज़ार पाँच सौ की रिबेट मिल जाएगी, मतलब टैक्स की छूट दे रहे हैं दोस्तों, आपकी इनकम पाँच लाख रुपए माफ़ ये नहीं कर रहे हैं। अगर कोई भी डिडक्शन वगैरह नहीं थी और आपकी Short Term Capital Gain की इनकम है और कोई भी इनकम नहीं है तो Short Term Capital Gain आपका लगेगा पंद्रह परसेंट के हिसाब से। लेकिन इस इनकम को टैक्स लगाने से पहले आपको ढाई लाख रुपए की छूट देनी पड़ेगी, क्योंकि हम मान के चलते हैं कि आपकी उम्र है साठ साल से कम है और आप ओल्ड टैक्स रिजाइम में जाना चाहते हैं और आपको Short Term Capital Gain की इनकम होने वाली है, तो पहला ढाई लाख रुपए आपका माफ हो जाएगा। उसके बाद जो भी इनकम होगी उसके ऊपर आपको पंद्रह परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। अगर आपकी इनकम पाँच लाख रुपए तक है तो आपको बारह हज़ार पाँच सौ की टैक्स की छूट मिल जाएगी। दोस्तों, ये जो बारह हज़ार पाँच सौ का टैक्स है आपका, इसको अगर आप पंद्रह परसेंट से भाग दे देंगे तो कितनी इनकम आपकी और माफ़ हो जाएगी, eight three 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 इतना Short term capital gain आपका माफ़ हो जाएगा। मतलब ढाई लाख रुपए तो वैसे माफ़ है और तिरासी हज़ार रुपये की इनकम पर जो टैक्स बनता है पंद्रह परसेंट वो भी माफ़ है। तो तीन लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये तक अगर आपकी Short term capital gain की इनकम है और आप ओल्ड टैक्स रिजाइम में जाते हैं तो आपको कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ता है। इफ़ ऑल इनकम, सारी की सारी इनकम मैंने आपको बताया Short term capital gain ही है, वो तीन लाख तैंतीस हज़ार तक है, तो पहला ढाई लाख माफ़ है, बाकी के जो तिरासी हज़ार पर पंद्रह परसेंट बनता है बारह हज़ार पाँच सौ, वो सेक्शन एटी सेवन ए बोलती है कि बारह हज़ार पाँच सौ का तो टैक्स आपको माफ़ है क्योंकि आपकी इनकम पाँच लाख से कम है। दोस्तों इफ़ ऑल इनकम तीन लाख तैंतीस हज़ार तक है तो कोई भी टैक्स नहीं देना है अगर कोई भी आपकी डिडक्शन या एग्जम्पशन नहीं है। अब बात कर लेते हैं न्यू टैक्स रिजाइम के बारे में, जो आपकी डिफ़ॉल्ट टैक्स रिजाइम है। मतलब अगर आप कुछ भी नहीं बताते हैं तो इसके हिसाब से आपको टैक्स देना पड़ेगा। इन न्यू टैक्स रिजाइम अगर आपकी इनकम सात लाख रुपए तक है तो सेक्शन एटी सेवन ए क्या बोलता है, आपको पच्चीस हज़ार के टैक्स की छूट मिल जाएगी। मैं फिर आपको बताना चाहता हूँ, सात लाख रुपए आपका माफ़ नहीं होगा। अगर आपकी इनकम सात लाख तक है तो इसके ऊपर जो टैक्स बनता है पच्चीस हज़ार रुपये, उस पच्चीस हज़ार रुपये के टैक्स की छूट आप ले सकते हैं। अगर आपके कोई डिडक्शन नहीं है, कोई एग्जम्पशन नहीं है, सिर्फ Short term capital gain की इनकम है, न्यू टैक्स रिजाइम में जाते हैं तो पंद्रह परसेंट टैक्स आपको देना पड़ेगा। लेकिन basic exemption लिमिट होती है, एक लिमिट है, उस लिमिट तक आपको टैक्स नहीं देना पड़ता है, जो कि ओल्ड के अंदर तो ढाई लाख रुपये थी, न्यू के अंदर आपकी तीन लाख रुपए है। अगर आपकी इनकम तीन लाख तक है तो कोई टैक्स नहीं है, उससे ऊपर है तो उसके ऊपर पंद्रह परसेंट टैक्स आपको देना पड़ता है। तो पहला तीन लाख रुपए आपका माफ़ है, बाद में पंद्रह परसेंट देना है। अगर आपकी इनकम सात लाख से नीचे नीचे है तो आपको पच्चीस हज़ार के टैक्स की छूट मिल जाएगी। हमने ऐसे पहले एग्जाम्पल दिया था, पच्चीस हज़ार का जो टैक्स है वो आपके पंद्रह परसेंट की जो टैक्स के हिसाब से आपका बन जाएगा एक लाख छियासठ हज़ार छः सौ छियासठ रुपये। मतलब तीन लाख रुपए आपका माफ़ है और एक छियासठ छः सौ छियासठ पर जो टैक्स बनता है वो आपका पच्चीस हज़ार बनेगा, वो माफ़ हो जाएगा। तो टोटल आपकी short term capital gain income चार छियासठ छः सौ छियासठ तक टैक्स फ्री हो जाएगी। अगर आपकी, मैंने फिर से बता रहा हूँ, Short term capital gain है सारी की सारी और वो इनकम है चार लाख छियासठ हज़ार तक और आप न्यू टैक्स रिजाइम में जाते हैं तो पहला तीन लाख तो माफ़ है, बाकी के एक छियासठ के ऊपर पंद्रह परसेंट के हिसाब से पच्चीस हज़ार टैक्स बनता है। और सेक्शन एटी सेवन ए बोलता है अगर आपकी इनकम सात लाख या उससे कम है तो पच्चीस हज़ार रुपये तक का टैक्स की छूट आप ले सकते हैं, तो वो हमने ले ली है। और इस तरह से चार लाख छियासठ हज़ार रुपये short term capital gain new tax regime में टैक्स फ्री होता है। If all income short term capital gain चार छियासठ छः सौ छियासठ टैक्स फ्री है, कोई भी टैक्स आपको इसके ऊपर नहीं देना पड़ता है। और भी कोई अदर इनकम आपकी आ जाती है, हमने तो ये सिर्फ अभी एग्जांपल दिए थे, सिर्फ और सिर्फ Short term capital gain अगर आपकी आती है और कोई सैलरी की इनकम आ गई आपकी, कोई भी अदर सोर्स की इनकम आ गई, तो उसके हिसाब से आपको टैक्स है, जो टैक्स रिजाइम टैक्स स्लैब है, जो कि आपका पता होगा, ओल्ड में जाना चाहते हैं या न्यू में जाना चाहते हैं, उसकी छूट आप उस हिसाब से ले सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों इसे लाइक करें, अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता है और हमारा हौसला बढ़ जाता है।
इस वीडियो को उन सभी लोगों में शेयर करें जो sharemarket में काम करते हैं, Short Term Capital Gain में कमाई करते हैं और कितनी रुपए के बाद कब टैक्स उनको देना है। कोई डाउट क्वेरी क्वेश्चन दोस्तों, वीडियो अच्छी या बुरी लगी हो आप कमेंट करके बताया करें ताकि हमारा भी हौसला बढ़ जाए, हमें भी फीडबैक मिले। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।